दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि 600W का stereo amplifier कैसे बनाए जाता है एक-एक connection कैसे करना है सारी detail मैं आपको बताऊंगा साथ ही मैं आपको करके दिखाऊंगा फिर यह पूरा system मैं आपको testing करके भी दिखाऊंगा 600W का stereo amplifier बहुत ही powerful amplifier होता है उसके लिए हमें जो जो समान चाहिए आपके सामने मौझूद है आप देख सकते हैं दोस्तों यह हमारा 300W का mono board है जो कि हमने भी latest स्यार किया हुआ है आप देख सकते हैं इसकी quality बहुत ही बढ़िया है और इसमें आपको relay protection के साथ में यह board मिलता है आपको अलग से इसमें relay protection लगाने की जरुवत नहीं पड़ेगी साथ ही इसमें देख सकते हैं जैसे fan वगारा connect करना है आपको Bluetooth चलाना है और relay का connection आपको inbuilt इस board में ही मिल जाएगा ठीक है तो इस board की खाशियत है कि बहुत अच्छी quality का board है इसमें देख सकते हैं heat sink वगरा इसमें जो उने transistor use किये हैं तो CVA 2SC 519-233 के transistor use किये हैं और 300W का proper board है 300W के board में दोस्तों एक चीज आप हमें सा दियान रखेगा कि 300W के board में आपके 6 transistor होने चाहिए total तो आपका 300W का board वो कहलाता है कि कुछ लोग के वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि 4 transistor लगे होत तो उन सब सीजों से थोड़ा सा आप बचिये क्योंकि वो board आपको बहुत ज़्यादा तो देगा 200W देगा वो भी अगर अच्छा driver section है और उसमें अगर अच्छे transformer और आप यूज कर रहे हैं तो 300W के लिए आपको उसमें 6 transistor होने चाहिए क्योंकि एक पेर जो है आपका transistor य यह आपका depend करता है कि यह आपका 8 home पे work करेगा या 4 home पे work करेगा फ्रेंड्स यह हमारा board 8 home का बना हुआ है 8 home पे work करेगा 8 home पे आपको यह 300W का output देगा बहुत ही बढ़िया क्वाल्टी का है इसके साथ फ्रेंड्स हम जो transformer यूज करेंगे आप देख सकते हैं कि यह transformer मैंने बढ़िया इसमें quality आपको मिलेगी और साथ ही हम इसमें यूज करेंगे six capacitor की power supply और यह तीन IC का preamp है हमारा जिसमें base, mid, treble यह आपके तीन option मिलते हैं और इसको bluetooth से connect करके हम सारा चीज आपको चला के दिखाएंगे और पूरे connection कैसे करने है यह सारे detail मैं आपको बता हूँगा और वीडियो को फटर फट से लाइक कर दिए चैनल को सबस्काइब कर लिए चलते हैं connection की दरफ और सारे connection मैं आपको कर के दिखाता हूँ दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमारा जो transformer है उसको हमें AC input से जोड़ना है तो हमने यहाँ पर एक lead लगा ली है 220V supply देने के लिए ठीक है फटर तो अभी transformer में supply आ गई है और transformer की जो output है 55055 की वो हमें इस power supply में देनी है तो देखें यहाँ पर लिखा हुआ है AC तो यह AC की दो wire हमको यहां पर लगा देनी है देखें एक मैंने यहाँ पर लगा दी दूसरी यहाँ पर लगा दी ठीक है फ्रेंड्स और यह जो हमारी ground की wire बची है इसको हमें यहाँ पर ground पर लगा देना है तो इसको मैं फटा-फट से ground पर sold कर लेता हूँ यह देख सकते हैं यहां पर मैंने ground पर sold कर दी, ठीक है friends, अब यह हमारी power supply हमारे transformer से जुड़ चुकी है, दोस्तों supply on करके हम देख लेते हैं कि हमारे power supply में कितने voltage आ रहे हैं transformer से, तो friends मैंने यहां पर on कर दिया है और multimeter को हम DC पर set करते हैं, 200 volt पर मैंने set कर दिया है, और यहां पर हम चेक करेंगे, आप देखिएगा, तो यहां पर जैसा कि voltage का output आ रहा है, देख सकते हैं, 77, 78 के आसपास, 77.9 voltage हमें मिल रहे हैं, minus voltage, और ऐसे ही हम प्लस चेक करेंगे, तो प्लस भी हमको 78, 79 के आसपास मिल रहा है, ठीक है friends, तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, कि 55, 055 को जब हमने DC में convert किया, तो DC में हमको 78 voltage के आसपास मिल रहे हैं, तो अभी चलते हैं, हम अपनी filter power supply से connection करते हैं, अपने board को, उसके लिए हम यहां पर इन तरह की connection wire की जिक का use करेंगे, देखिए हमने इसमें यहां पर यह पिनों को sold करके बनाया हुआ है, तो इस तरह से इसको बनाएंगे, तो देखिए red positive है, blue negative है, और जो white है वो हमारा ground है, तो इसी तरह से connection करना है, इसको कभी भी गलत नहीं करना है, क्योंकि यह DC supply होती है, तो गलबढ़ हो चाहेगा, अगर गलत connection कर देंगे, तो मैंने इसको यहां पर minus में connect कर दिया, यह ground पर कर दिया, और यह हमने positive पर connect कर दिया, अब चलिए हम board को भी supply दे देते हैं, तो board को supply देने के लिए हमें यहां पर, यहां पर हमें ground जोड़ना है, यह negative voltage और यह हमारी positive voltage, दोस्तों इसी तरह से हम दूसरे board का भी connection कर लेंगे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने यहां पर दोनों board में power supply या connect कर दी है, आप देख सकते हैं, दोनों में ही हमारी plus minus ground की power supply का मैंने connection कर दिया है, बट दोस्तों अभी यह board हमारा on नहीं होगा, क्यों नहीं on होगा, दोस्तों क्योंकि हमारे इस board में relay protection लगा हुआ है, तो जो relay protection है, जब तक उसको हम DC 12 volt supply नहीं देंगे, तक यह हमारे board के output को on नहीं करेगा, तो उसके लिए simply दोस्तों हमें क्या करना है, यह जो हमारी 0-12 वाली wire है, इसको हमें अपने board में connect करना है, तो इसको फटा-फट से मैं आपको दिखाता हूँ, कि यह connection कहां पर होंगे, देखें यह जो हमारा board है, तो यह देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने connection किया 0-12 के लिए, जहाँ पर यह 4 diode लगी हैं दोस्तों, तो वहाँ पर AC और AC लिखा हुआ है, आपको connection करने में कोई भी problem नहीं होगी, सब कुछ लिखा हुआ है board पर, तो यह देख सकते हैं, मैं एक बार PCB को आपको जूम करके दिखाता हूँ, देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है ना, यह देखें, AC, AC, तो यहाँ पर आपको जो 0-12 की wire है, वो आपको sold करनी है, मैंने sold कर दी है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर 3 ampere के, यहाँ पर डायोट 54, 0-4, 54, 0-8, कोई भी डायोट आप, यहाँ पर 3 ampere के डायोट लगा सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए, हमने 0-12 दी, तो हमारे इस बोड को, तो relay protection को supply मिल गई, यह बोड हमारा on हो गया, पठ हमें इस बोड को भी on करना है, तो उसके लिए दोस्तों, simply, एक हमने यहाँ पर जिक ली, और यह जो हमारा 12 बोड का output है, तो इससे हम यहाँ connect करेंगे, और मैं इसको simply दूसरे बोड में, 12 बोड डिर्शी supply दे लूँगा, तो यहाँ पर मैंने जोड दी है, तो इससे हमें, जो हमारा दूसरा बोड है, इसके relay के लिए हमें 12 बोड सप्लाई मिल गई, तो हमारा यह बोड भी on हो जाएगा, तो चलिए हम इतना करके देख लेते हैं, और मैं देखिए, आपके सामने इतना setup on करता हूँ, तो आप देख सकते हैं, दोनों में पहले red light जल रही है, और यह देखिए, इन दोनों बोड पर हम एक एक फैन लगा लेते हैं, वो कैसे लगाएंगे, तो देखिए, हमने एक यहाँ पर फैन लिया, और यह चो हमें एक connector यहाँ पर खाली मिल रहा है, इसमें हम यहाँ पर जोड देंगे, तो यहाँ से हमारा यह fan on हो जाएगा, यह हमारा एक चैनल के लिए, और दूसरे चैनल के लिए हमने एक fan यहाँ पर लगाया, और इसको हम यहाँ पर जोड देंगे, देखिए, यहाँ लिखा हुआ है fan, तो यहाँ पर इस section में आपको जोड देना है, तो यह fan आपका यहाँ से on हो जाएगा, तो यह दोनों fan के आपके connection हो गए, आपके amplifier में दो fan होते हैं, दो fan आपको लगाने होते हैं, दोनों चैनल के लिए, प्रॉपर कूलिंग के लिए, तो आप इस तरह से आपने दो fan लगा लिए, दोनों fan आपके on हो गए, तो दोस्तों हमने यहाँ पर एक जो प्रियम्प लिया है, यह हमारा 120-12 DC supply पर काम करता है, आपके पास अगर AC supply पर काम करने वाला है, तो आप उसको भी लगा सकते हैं, आप कोई भी connection कर सकते हैं, तो देखिए, यहाँ पर हमने DC supply की एक जिक जोड़ ली है, और जो हमारे transformer से हमको 120-12 की output मिलती है, यह देखिए, तो इसको हम कहां connect करेंगे, तो यह जो हमारी supply है, इसमें देखिए, यहाँ पर भी 120-12 का section बना होता है, तो देखिए, हम यहाँ पर connect कर देंगे, हमने यहाँ पर 120-12 यहाँ पर input दे दिया है, तो हम चल दिये, यहाँ पर अपना जो preamp है, उसको supply दे देते हैं, 12V plus minus ground, ठीक है friends, तो यह हमारे preamp को supply मिल गई, हमारा preamp यह on हो गया, अब क्या करते हैं friends, कि इसमें हम जोड़ेंगे Bluetooth card, तो Bluetooth card, देखिए, हम यह वाला use कर रहे हैं, आप कोई भी use कर सकते हैं, तो normally जितने भी Bluetooth card आते हैं, वो 5V पर ही run करते हैं, बहुत ही कम Bluetooth card होते हैं, जो कि 12V या other voltage पर run करते हैं, यहाँ पर देखिए, लिखा होता है 5V input, तो यहाँ से हमने 5V के लिए एक जिक लगाई, और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ से हमें 5V का output मिलता है, मैं आपको PCB में दिखा देता हूँ, देखिए, यहाँ पर देखिए, लिखा होता है 5V, ठीक है फ्रेंट्स, तो यह 5V का output मिलेगा, जिससे आप अपना Bluetooth card चला सकते हैं, तो चलिए, मैं इसको यहाँ पर connect कर देता हूँ, तो इससे हमारा Bluetooth card भी on हो जाएगा, इसको supply मिल जाएगी, ठीक है फ्रेंट्स, अब Bluetooth card को जो हमारा output होता है, audio out करता है, देखिए, यहाँ से connect करना है, इसको लगा देते हैं, एक जिक हमने यहाँ पर लगाई, और इस तरह के से जोड़ी, और इसको हमें क्या करना है दोस्तों, आप चाहें तो इसको direct अपने बोर्ड में भी input कर सकते हैं, यह double channel होता है, तो देखिए जो black और red है, यह double channel होता है, बीच वाली ground common होती है, दोनों में आपको देनी होती है, ठीक है friends, तो आप इसको direct भी दे सकते हैं, अगर direct देंगे, तो आपका जो Bluetooth card का audio source है, जिस तरह की audio create करेगा, उस तरह से आप इसमें board में use कर पाएंगे, अगर आपको उसकी frequency, अपने recording अरजश्ट करके चलानी है, तो उसके लिए आपको एक preamp यूज़ करना पड़ता है, ठीक है friends, तो देखिए, जो हमारा Bluetooth card का audio ये out है, इसको हमें देना है, अपने preamp के audio input section में, हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो हमारा Bluetooth card, या फिर आप RCA socket, या किसी भी चीज़ से connect करते हैं, तो जहां से audio out होती है, वो हमेशा input में ही जाती है, तो यहाँ पर आपने preamp में audio input कर दिया, अब यहाँ से जो audio out हो रही है, इस audio out को हमें अपने दोनों board के audio input में देना है, ठीक है friends, तो इसके लिए हमने यहाँ पर इस तरह से एक जिक से यह दो जिक का connection कर लिया है, दोनों board के लिए, ठीक है friends, तो यहाँ पर देखिए, मैं एक जिक लगाता हूँ, audio output के लिए, और इनको मैं जोड़ देता हूँ, दोनों board के audio input में, तो देखिए, क्योंकि यह ओपनली वाइरिंग करना इतना easy नहीं होता है, और देखने में थोड़ा वैसा लगेगा, जब इसको आप cabinet में, एक बढ़िया amplifier में आप तियार करेंगे, तो उससे क्या होगा कि आपको सारी वाइर वगरा अर्जेश्ट करने का, सब को केवल टाइब वगरा के कर देंगे, तो उससे आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा, तो देखिए, हमारा सिम्पली सारी connection हो चुके है, और मैं अभी इसमें speaker की वाइर जोड़ना बैकी है, मैं इसमें speaker की वाइर जोड़ लेता हूँ, ये दो तो टाउप मैंने जोड़े हैं, इस पे 15 पंदा इंची के speaker है, तो देखिए, सिम्पली मैं इसको connection करूँगा, जो की हमारा यहां लिखा हुआ है, speaker out, यहां लगा देंगे, ठीक है फ्रेंज, और यह speaker ground, यहां जोड़ देंगे, तो यह हमारा, एक channel का connection हो गया, यह हमारा दूसरा channel का connection हम कर लेते हैं, अभी देख सकते हैं, आप सारे connection में कर चुका हूँ, तो अभी चलता हूँ, पहले वह वाल्यूम धी में कर देता हूँ, और set on, दोस्तों आप देख सकते हैं, कि दोनों board में power supply आ गई है, दोनों board में देखिए, green light जल रही है, हमारा Bluetooth card भी on हो गया है, तो all over पूरा setup हमारा on है, दोनों fan work कर रहे हैं, आप देख सकते हैं, और दोस्तों इस पे में जो आपको testing दिखाने वाला हूँ, आप सामने देख पा रहे हैं, कि यह 15 इंची के top हैं, 400 watt का एक box है, तो यह दो box में आपको पूरा test करके, इन दोनों board में पर चलागे, दोस्तों हो सकता आपको थोड़ा बहुत नवाइस सुनाई दे रहा हो, तो कि दोस्तों यह open wiring है, तो इसमें जो wire वगएर यूज होई है, यह बहुत ही normal wire होती है, तो इसमें थोड़ी बहुत humming वगएरा आपको समझ में आ सकती है, बट इसको जब आप proper amplifier में mount करेंगे और अच्छी wire का वगएरा यूज करेंगे, copper की wire का यूज करेंगे, जैसे यह जो हमारी jig वगएरा होती है, सब aluminium की होती है, इसलिए थोड़ा सा इसमें humming वगएरा ऐसे open चलाने में आ रही है, बाकि जब इसको cabinet amount करेंगे, grounding करेंगे cabinet में, तो आपको बिलकुल भी coin wise नहीं मिलेगा, बहुत ही बढ़ियांग, इसकी quality आपको मिलने वाली रहे हैं, और यह जो हमारा 600 watt का setup है, इसका एक amplifier भी आने वाला है, जो कि हमारे customer है, उनका order है, तो 600 watt stereo amplifier का भी, जल्दी ही वीडियो आपको मिल जाएगा, पूरा complete testing के साथ में, आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी, तो प्लीज लाइक कीजेगा, चैनल को subscribe कीजेगा, दोस्तों मैं आप सभी के लिए काफी मैनेद करता हूँ, वीडियो बनाने में काफी मैन लगती है, तो प्लीज अगर आप एक लाइक और subscribe करते हैं, तो हमें थोड़ा सा support मिलता है, तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को wind up करते हैं, मिलते हैं next वीडियो में, next वीडियो में मैं आपको 600 watt का amplifier, पूरा प्रॉपर टेस्टिंग के साथ दिखाने वाला हूँ, साथी में एक 2.1 amplifier भी आपको दिखाने वाला हूँ, जो कि केरियो के amplifier में ने त्यार किया है, उसकी भी टेस्टिंग आपको दिखाऊंगा, और इसके बाद फिर 5000 watt amplifier की वीडियो आने वाली है, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही मिलता हूँ नेक्श वीडियो में, बाए बाए दोस्तों, बन्ले मात्रा,